हाय, मैं prashant, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में एक पावरफुल intraday trading strategy बताने जा रहा हूं और आज जो हम intraday trading strategy के ऊपर बात करने जा रहे हैं वो आपका है based on moving average and VWAP, और यहाँ पे हम वॉल्यूम की भी मदद लेंगे। तो आज जो हम intraday स्ट्रेटजी फॉर्म करेंगे based on volume, VWAP and moving average, इसके बेसिस पे हम जो intraday स्ट्रेटजी फॉर्म करेंगे वो काफ़ी एक्यूरेट और सटीक होगा। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए चार्ट पे चलते हैं और intraday स्ट्रेटजी को समझते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये देख सकते हैं बैंक निफ्टी का फाइव मिनट वाला टाइम फ्रेम है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हमने तीन इंडिकेटर को लिया। सबसे पहले आपको दो लाइन दिख रहा होगा, ये आपका रेड कलर का लाइन है और ये आपका येलो कलर का लाइन है। रेड कलर का जो लाइन है वो आपका है vwap का लाइन, ये है आपका vwap का लाइन है। और ये इंडिकेटर आप आसानी से किसी भी ब्रोकर के प्लेटफॉर्म में इस्तेमाल कर सकते हैं, नहीं तो ट्रेडिंग व्यू में आपको ये सारा कुछ फ्री मिल जाएगा, वहाँ पे भी आप इसको यूज कर सकते हैं। और ऊपर जो आपको येलो कलर का लाइन दिख रहा होगा ये आपका moving average, और ये आपका ट्वेंटी पीरियड का moving average है। moving average में एक आपको डेटा डालना रहता है, पीरियड डालना रहता है, वो पीरियड आपको यहाँ पे ट्वेंटी डालना है। ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब नीचे में हमने एक और इंडिकेटर लिया वॉल्यूम, इसके बारे में मोस्टली लोग फैमिलियर होंगे जो भी लोग ट्रेडिंग करते हैं। अब वॉल्यूम में आपको व्हाइट लाइन दिख रहा होगा, ये भी क्या है, ये आपका वॉल्यूम का ट्वेंटी पीरियड है। तो यहाँ पे भी आप चाहो तो moving average ऐड कर सकते हो ट्वेंटी पीरियड का। इसमें भी आप यहाँ पे वॉल्यूम में जाके आप चाहो तो moving average ऐड कर सकते हो, वही हमने ट्वेंटी पीरियड यहाँ पे हमने ऐड किया है। तो यहाँ पे जो भी सेटअप हमने तैयार किया वो सेटअप समझ में आ गया होगा। इससे रिलेटेड कुछ भी डाउट है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। तो चलिए यहाँ पे intraday trading strategy क्या है उसको समझने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पे जो हम डेट ले रहे हैं वो फर्स्ट ऑफ जुलाई से ले रहे हैं और आज जो डेट है आपका वो है आपका थर्टीन जुलाई, यानी इस थर्टीन डेज में जितने भी ट्रेडिंग सेशंस हुए उसमें इसके बेसिस पे कितना कॉल जनरेट हुआ, कितने कॉल मुझे प्रॉफिट हुआ, कितने कॉल मुझे नुकसान हुआ, उन सबको एनालाइज करते हुए आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पे चार्ट पे देखिए, अब यहाँ पे हम TRADING STRATEGY कब फॉर्म करेंगे, यानी कब यहाँ पे हम एंट्री लेंगे, हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, टारगेट प्राइस क्या होगा, वो हम कैसे डिसाइड करेंगे, ये थोड़ा सा यहाँ पे आपको ध्यान से समझना है। एक बार समझना है, उसके बाद काफ़ी आसानी से आप इसको इंप्लीमेंट कर सकते हैं और इसमें कोई डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट नहीं है, सिंपल सा TRADING STRATEGY है, कुछ नहीं करना है, बस आपको रेड और येलो आप जो भी कलर का ऐड करना चाहते हैं moving average VWAP वो ऐड कर सकते हैं, कलर आपके ऊपर है। बस आपको देखना है जो भी लाइन आपको दिख रहा होगा, जैसे ही प्राइस उस लाइन के ऊपर जाता है, जैसे यहाँ पे उस लाइन के ऊपर निकला है, तो यहाँ पे हम देखेंगे कि वॉल्यूम हमें सपोर्ट कर रहा है कि नहीं कर रहा। अगर आप यहाँ पे देखेंगे तो वॉल्यूम आपको एवरेज वॉल्यूम से ज़्यादा दिखेगा। एवरेज वॉल्यूम देख सकते हैं यहाँ पे बहुत कम है और एवरेज वॉल्यूम से बहुत ज़्यादा वॉल्यूम यहाँ पे है।
मतलब वॉल्यूम प्राइस को सपोर्ट कर रहा है और प्राइस यहाँ पे ब्रेकआउट दिया है, दोनों लाइन को ब्रेक करते हुए ऊपर निकला है। इसने VWAP को भी ब्रेक किया और साथ ही साथ 20 पीरियड का जो moving average है उसको भी ब्रेक करके ऊपर निकला है। तो क्या करेंगे, अगला कैंडल जैसे ही ओपन होगा वहां पे हम क्या करेंगे, बाय पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। तो यहाँ पे हमारा एंट्री क्या होगा, एंट्री मेरा जो बनेगा इस पॉइंट पे बनेगा, यानी लगभग आपका 33,280 से स्लाइटली नीचे है। हम यही राउंड फिगर ले लेते हैं, यानी 33,280 के लेवल पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम एंट्री करेंगे। किस तरफ, बाई साइड की तरफ एंट्री करेंगे। अब हमें सेल कब करना होगा, अपोजिट इसके होगा जब प्राइस इस दोनों VWAP और moving average को ब्रेक करते हुए नीचे आएगा, रेड कैंडल दिखाएगा और हमें निगेटिव वॉल्यूम दिखेगा, तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जाएंगे। उसका भी एग्जांपल हमें आगे मिलेगा। तो यहाँ पे हमें एंट्री करना बाई साइड की तरफ। अब हमारा स्टॉप लॉस क्या होगा, जो कैंडल इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है उसका लोएस्ट पॉइंट हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे अगर हम एसएल की बात करें तो लगभग आपका ये जो एसएल होगा ये भी होगा 33,180 के आसपास, यानी यहाँ पे मेरा जो 100 पॉइंट का एसएल बन रहा है, सफिशिएंट एसएल है। और टारगेट प्राइस की बात करें तो एटलीस्ट हम इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते हैं जो कि है 33,360, यानी यहाँ पे हम एटलीस्ट 100 पॉइंट के टारगेट प्राइस के लिए भी हम आसानी से जा सकते हैं। नहीं तो आप चाहो तो ये जो VWAP का लाइन है इसको भी आप as a trailing stop loss के रूप में इस्तेमाल कर सकते हो, या फिर previous swing high swing low को आप यहाँ पे टारगेट ले सकते हो। तो सबसे पहला टारगेट हमारा लगभग 100 पॉइंट के करीब होगा, यानी one is to one ratio के साथ जा सकते हैं। और intraday trading करते हैं तो ये रेशियो आपको कभी-कभी मेंटेन करना पड़ जाएगा। तो उसके बाद देखिए प्राइस आपका ऊपर गया और यहाँ पे लगभग आपका 100 पॉइंट का प्रॉफिट यहीं पे दे दिया। उसके बाद प्राइस आपका और ऊपर जा रहा और ये मेरा अल्टीमेट टारगेट प्राइस होगा 33,560 के करीब। और यहाँ से अगर हम बात करें तो लगभग मेरे 300 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से मिलता हुआ दिखा है। और इसके बाद प्राइस आपका कंटिन्यूसली इसके ऊपर ही ट्रेड कर रहा है। और यहाँ पे देखिए प्रॉफिट मुझे कब मिला है, यहाँ पे जो हमने एंट्री लिया है वो लगभग आपका 10 ए एम के करीब एंट्री लिया है, 10 बजे करीब एंट्री लिया और उसके बाद मुझे जो प्रॉफिट मिल गया है इस लेवल करीब वो मुझे मिल गया है लगभग आपका 240 के करीब, यानी intraday में मुझे 300 पॉइंट का प्रॉफिट मिला बैंक निफ्टी में, वो सफिशिएंट प्रॉफिट है, पहला दिन ही मुझे प्रॉफिट मिल गया। अब यहाँ पे हम देखते हैं कि और भी मुझे कोई ट्रेड मिला है।
प्राइस कभी नीचे आया इसके। उसके बाद देखिए यहाँ पे क्या हुआ, प्राइस इन दोनों को ब्रेक करके नीचे आया है इस पार्टिकुलर पॉइंट पे। और इस पार्टिकुलर पॉइंट पे अगर हम वॉल्यूम देखें, इस कैंडल पे अगर हम वॉल्यूम देखें तो वॉल्यूम आपका बहुत कम है। देख सकते हैं यहाँ पे जो वॉल्यूम है वो आपका बहुत कम वॉल्यूम दिख रहा है। तो इसलिए यहाँ पे जो प्राइस ब्रेकडाउन दिया है ये इसको वॉल्यूम सपोर्ट नहीं कर रहा है, इसलिए यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ जो पोजीशन है वो इनिशिएट नहीं करेंगे, यहाँ पे हम सेल नहीं करेंगे। और यहाँ पे आपके लिए ट्रैप बिछाया गया था इन सारे लेवल के बेसिस पे, ये जो स्ट्रेटजी इसके बेसिस पे और वॉल्यूम के बेसिस पे इसको हमने ट्रैप को फिल्टर कर लिया और यहाँ पे जो लॉस हो सकता था उस लॉस से हम बच गए। तो इसलिए हमें देखना है VWAP और moving average जो कि 20 पीरियड का है, प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आएगा तो हमें सेल साइड की तरफ जाना है, लेकिन हमें निगेटिव वॉल्यूम भी चाहिए एवरेज से ज़्यादा। यानी इस लेवल के आसपास अगर निगेटिव वॉल्यूम रहता तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ चले जाते, लेकिन निगेटिव वॉल्यूम नहीं है उस लेवल का तो हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे। उसके बाद क्या हुआ, वापस से प्राइस आपका अप साइड की तरफ निकला है, तो क्या यहाँ पे पॉजिटिव वॉल्यूम दिख रहा है? यहाँ पे स्लाइटली पॉजिटिव वॉल्यूम है, स्लाइटली एवरेज से ज़्यादा। आप चाहो तो यहाँ पे ट्रेड ले भी सकते हो और नहीं भी ले सकते हो। एक और काम, वॉल्यूम आपको देखना है, ये जो व्हाइट लाइन है उससे ज़्यादा वॉल्यूम होना चाहिए। और यहाँ पे अगर आप देखें तो व्हाइट लाइन के एग्जैक्ट इससे मिलता जुलता वॉल्यूम है, तो इस पर आप थोड़ा बहुत अगर रिस्क लेना चाहते हैं तो यहाँ पे आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर सकते हैं, लेकिन अगर आप सेफ जाना चाहते हैं तो इसको छोड़ सकते हैं। वॉल्यूम हमेशा हमें चाहिए व्हाइट लाइन से ऊपर वॉल्यूम चाहिए, तब आपको यहाँ पे ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। सिंपल सा काम आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे वैसा कुछ देखने को नहीं मिला, तो यहाँ पे हम इसके बेसिस पे ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करेंगे, हम नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी फाइंड करेंगे। अब वापस से प्राइस आपका नीचे आया, यानी इसके बीच में आया, और जब भी प्राइस इन दोनों के बीच में रहे, ये क्या इंडिकेट करता है, ये आपको इंडिकेट करता है साइडवेज मार्केट का, और यहाँ पे आपको जो ट्रेडिंग है वो आपको अवॉइड करना है, ठीक है। जब प्राइस इन दोनों के बीच में रहे तो उस टाइम पे चाहे कुछ भी हो जाए, गलती से भी आपको पोजीशंस नहीं लेना, चाहे आप कितना भी कॉन्फिडेंस हो, आपको ना ही बाई साइड की तरफ जाना ना ही सेल साइड की तरफ जाना। अब इसके बाद प्राइस वापस से आपका यहाँ पे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है, तो क्या वॉल्यूम जो मेरा लाइन है उससे ज़्यादा, यस वाइट लाइन से ज़्यादा वॉल्यूम है, यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस पार्टिकुलर लेवल पे, ये जो लाइन है आपका लगभग है 33,840 के लेवल पे, यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। एसएल बताया था, इसका लोएस्ट पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा। और अगर हम टारगेट प्राइस की बात करें तो प्रीवियस स्विंग हाई मेरा टारगेट प्राइस होगा, या नहीं तो चाहो तो आप टारगेट को as a trailing stop loss के जरिए भी आगे कंटिन्यू कर सकते हो। और ये सारा काम मुझे INTRADAY में ही करना है, तो यहाँ पे मुझे जो प्रॉफिट पोजीशंस बना है वो लगभग 2 बजे करीब पोजीशंस बना है, और मुझे at the closing of the day हटना भी है। तो at the closing of the day देखिए कहाँ पे गया, लगभग आपका 34,000 के लेवल को टच किया, और यहाँ पे एक साइकोलॉजिकल लेवल भी है, और जैसे इसके प्राइस इसके करीब आता है तो यहाँ पे हम एग्जिट करेंगे। तो लगभग मुझे डेढ़ सौ पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे भी आसानी से मिलता हुआ दिखा और अभी तक लॉस नहीं हुआ, यानी प्रॉफिट मुझे ठीक ठाक मिला, 300 पॉइंट और डेढ़ सौ पॉइंट का प्रॉफिट मिला है previous two to three trading sessions में। एक दिन मुझे ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं हुआ था, लेकिन उसके बाद ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ है और प्रॉफिट यहाँ पे मुझे मिलता हुआ दिखा है। और यहाँ पे हम ट्रैप से भी आसानी से बच सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए प्राइस आपका वापस से इसके बीच में आया है और वापस से यहाँ पे इसको ब्रेक करके ऊपर निकला है इस पर्टिकुलर लेवल पे। वॉल्यूम भी यहाँ पे ज़्यादा है, यानी हम यहाँ पे एंट्री भी ले सकते हैं नेक्स्ट डे मार्केट ओपन होते ही। तो इसकी लेवल की अगर हम बात करें तो लगभग आपका क्या हो जाता है 34,300। ये लेवल अगर आप देखें तो इसके बीच में आएगा और इसका बीच का एवरेज वही होगा, तो 34,300 करीब एंट्री लेंगे। और यहाँ पे जो हमारा पहला टारगेट प्राइस बनेगा, क्योंकि काफ़ी ऊपर के लेवल पे, तो इस लेवल पे यानी 100 पॉइंट 34,400 यहाँ पे हमारा टारगेट प्राइस बनेगा। और प्रीवियस हिस्ट्री उठा के देख ले तो इसके करीब आपका स्विंग हाई भी मिलता हुआ थोड़ा बहुत आपको दिख जाएगा। तो वहाँ पे भी आप टारगेट रख सकते हैं, नहीं तो आप चाहो तो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कंटिन्यू कर सकते हैं। सबसे बेहतरीन आपके लिए रहेगा कि आप हर एक 50 पॉइंट 70 पॉइंट के मूव पे आप स्टॉप लॉस ट्रेल करते चले जाओ और जैसे ही मार्केट आपके फेवर में 70 पॉइंट हुआ तो आप बाइंग प्राइस से 20-30 पॉइंट ऊपर अपना ट्रेलिंग स्टॉप लॉस ले आओ, ताकि एनी कंडीशन में आपको नुकसान ना उठाना पड़े। और उसके बाद प्राइस आपका वापस से नीचे आना स्टार्ट हो गया और जब नीचे आया उससे पहले भी आपको मौका दिया, यहाँ पे अच्छा खासा मौका मिला निकलने का और आप आसानी से प्रॉफिट बुक करके निकल सकते हैं 10-20 पॉइंट ऊपर नीचे। अब उसके बाद सेम डे देखिए क्या हुआ, हमने उसी दिन यानी फिफ्थ ऑफ जुलाई को ही हमने बाय पोजीशंस इनिशिएट किया और सेम डे लगभग 2 बजे करीब प्राइस इसको ब्रेक करके नीचे आया और चेक करते हैं यहाँ पे निगेटिव वॉल्यूम जो व्हाइट लाइन है उससे ज़्यादा है कि नहीं, बिल्कुल उससे ज़्यादा है। यानी यहाँ पे हम क्या करेंगे, सेल साइड की तरफ भी पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। और हमारा एसएल क्या होगा, जो कैंडल हमें ब्रेकआउट दिया है, इनफैक्ट ब्रेकआउट हमें यहाँ पे यही कैंडल दे दिया, इस कैंडल पे देखते हैं वॉल्यूम है कि नहीं है। इस कैंडल पे भी वॉल्यूम व्हाइट लाइन से ज़्यादा है, मतलब हमें जो सेल साइड की तरफ एंट्री लेना वो यहाँ पे एंट्री नहीं लेना, हमें यहीं पे एंट्री लेना है। और यहाँ पे अगर हम एसएल की बात करें तो इस कैंडल का हाईएस्ट पॉइंट मेरा एसएल के रूप में काम करेगा, जो कि आपका 34,346, और यहाँ पे हाई टच किया है 34,341 का हाई टच किया, मतलब यहाँ पे भी जो मेरा एसएल था वो एसएल आपका हिट नहीं हुआ है, एसएल कायम था। और उसके बाद प्राइस आपका वापस से नीचे साइड की तरफ आया और मुझे यहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट दिया। सेम डे अगर हम बात करें तो मार्केट क्लोजिंग के टाइम में लगभग ये आपका 33,800 के करीब आया। और यहाँ पे जो हम सेल करेंगे, सेलिंग लेवल होगा मेरा लगभग आपका 34,300 के आसपास, यानी यहाँ पे भी 500 पॉइंट का ज़बरदस्त प्रॉफिट मिला। 500 पॉइंट छोड़ दीजिए, लेकिन 300 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आप आसानी से निकाल सकते थे अगर आप यहाँ पे ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का भी इस्तेमाल करते तो। नहीं तो आप चाहो तो यहाँ पे जैसे ही मार्केट रुका यहाँ पे भी निकल सकते थे, यहाँ पे भी निकलेंगे तो लगभग आपको 300 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाता है, क्योंकि ये लेवल है 34,000 के करीब। उसके बाद नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी खोजते हैं जहां पे हमें इस तरह का ट्रेड एग्जीक्यूट करना, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला है। अब देखिए यहाँ पे भी क्या हुआ, प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला है सिक्स ऑफ जुलाई को, यानी नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशंस। और यहाँ पे हम जो एंट्री लेंगे बाई साइड की तरफ, वॉल्यूम भी हमें यहाँ पे बहुत ज़्यादा दिख रहा है, वॉल्यूम तो कोई कमी नहीं है। तो यहाँ पे जो हमें एंट्री लेना होगा वो लेना होगा लगभग आपका 34,160 करीब। यहाँ पे थोड़ा सा आपको वीडियो का लेंथ ज़्यादा लग रहा होगा, लेकिन मैं आपको पूरा कैलकुलेशंस बता रहा हूँ कि अगर आप जुलाई के मंथ में जितने भी 13 डेज हुए, जो भी ट्रेडिंग सेशंस हुआ, उसमें अगर आप ट्रेड करते हैं तो आपको कितना अपॉर्चुनिटी मिल रहा है। देख सकते हैं ऑलमोस्ट डेली मुझे एक दो अपॉर्चुनिटी आसानी से मिल जा रहा और कोई भी अपॉर्चुनिटी उतना ज़्यादा फ्लॉप नहीं हो रहा। अगर हम वॉल्यूम लेते हैं तो वॉल्यूम हम क्यों ले रहे हैं, क्योंकि जब भी वॉल्यूम आता है तो हमें मोमेंटम देखने को मिलता है। और यहाँ पे हम 5 मिनट वाला टाइम फ्रेम इस्तेमाल कर रहे हैं। यहाँ पे अगर आपका प्रीवियस 20 पीरियड से ज़्यादा वॉल्यूम आया, दैट मीन्स तो वहाँ पे मोमेंटम आएगा ही आएगा। और अगर हम सही डायरेक्शन में पिक किए तो मोमेंटम के बेसिस पे हमें प्रॉफिट भी मिलेगा। अब यहाँ पे देखिए दो ज़बरदस्त बिग कैंडल का फॉर्मेशन हुआ है, उसके बाद यहाँ पे हम एंट्री लिए तो प्राइस आपका यहाँ से भी लगभग आपका किस लेवल पे हमने एंट्री लिया, 34,160 के लेवल करीब एंट्री लिया। और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे 34,000 कहाँ तक गया, ये आपका 280 के लेवल तक गया। और यहाँ पे जो हमें स्टॉप लॉस यूज करना होगा, ये कैंडल ब्रेक करके ऊपर निकला है दोनों को, तो इसका लोएस्ट पॉइंट हम एसएल के रूप में इस्तेमाल करेंगे। और ऊपर जाने से पहले इसने यहाँ पे एसएल हिट कर दिया है, यानी मेरा यहाँ पे स्टॉप लॉस हिट हो गया। और मुझे नुकसान कितना हुआ है, हमने 34,160 के लेवल पे एंट्री लिया था और मेरा जो एसएल हिट हुआ है लगभग 34,000 से थोड़ा सा ऊपर हिट हुआ है, यानी मुझे यहाँ पे 120 पॉइंट का नुकसान हुआ है, क्योंकि जो हमारा एसएल था वो 34,040 के करीब हमारा एसएल बना हुआ था। तो पिछले 3-4 ट्रेड मुझे प्रॉफिट हुआ था और यहाँ पे मुझे नुकसान हुआ है 120 पॉइंट का। आप चाहो तो ओवरऑल कैलकुलेशंस भी ऐड करके देख सकते हो कितना मुझे प्रॉफिट हुआ, कितना नुकसान हुआ। और इस ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल मैं बता देता हूँ, लगभग आपका 70% के करीब एक्यूरेसी लेवल होगा, यानी 60% टू 70% एक्यूरेसी होगा। यानी अगर आप 10 ट्रेड लेते हो तो 6 में प्रॉफिट होगा और 4 में आपको नुकसान भी होगा, ये भी आपको यहाँ पे मान के चलना है। और इंट्राडे में हम कर रहे हैं तो थोड़ा बहुत लॉस भी आपको कंसिडर करना होगा, लेकिन लॉस जो होगा वो उतना बड़ा लॉस नहीं होगा, छोटा-छोटा लॉस होगा। और यहाँ पे भी हम इस लॉस को कैंडलस्टिक के बेसिस पे फिल्टर कर सकते थे, लेकिन यहाँ पे हम फिल्टर नहीं करेंगे, जो हम इंडिकेटर लिए सिर्फ उसको ध्यान रख के कर रहे हैं।
तो चलिए आगे देखते हैं, आगे यहाँ पे हमें अपॉर्चुनिटी कब मिला है। अब देखिए यहाँ पे प्राइस आपका नीचे साइड की तरफ आया और यहाँ पे भी वॉल्यूम हमें क्या दिख रहा है, ये जो व्हाइट लाइन है उससे ज़्यादा वॉल्यूम दिख रहा है, यानी यहाँ पे भी हम सेल करेंगे और यहाँ पे भी हमारा एसएल हिट होगा। और यहाँ पे जो मुझे नुकसान होगा, कितना पॉइंट का नुकसान होगा, लगभग 34,120 के लेवल पे सेल करेंगे और एसएल जो मेरा होगा लगभग, इसका भी मैं लेवल फाइंड कर लेता हूँ, यहाँ पे होगा 34,180 के आसपास, यानी मुझे यहाँ पे भी 60 पॉइंट का नुकसान हो रहा है, यानी लगातार दो ट्रेड में नुकसान हुआ 60 पॉइंट का, और मुझे ऑलरेडी लगभग 300 300 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ था और 150 पॉइंट का प्रॉफिट हुआ था। तो पिछले में 120 और यहाँ पे 180, लगभग 200 पॉइंट का मुझे यहाँ पे नुकसान हो गया और हम डेट पे आ गए सिक्स ऑफ जुलाई। और यहाँ पे आपको अपॉर्चुनिटी डेली मिल रहा है, ऐसा नहीं है कि आप डेली ट्रेड नहीं ले सकते। अगर आप डेली ट्रेड लेना चाहते हैं तो ये आपके लिए बेहतरीन ट्रेड साबित हो सकता है, बेहतरीन सेटअप साबित हो सकता है, जो कि आपको डेली ट्रेड बना के दे रहा है। अब यहाँ पे हम अगला अपॉर्चुनिटी फाइंड करते हैं। उसके बाद जस्ट देखिए क्या हुआ, प्राइस आपका वापस से अपसाइड की तरफ निकला और यहाँ पे देखते हैं वॉल्यूम है क्या। यहाँ पे वॉल्यूम कम है तो हम इंतजार करेंगे वॉल्यूम कब आ रहा है। यहाँ पे वॉल्यूम नहीं आ रहा, यहाँ पे वॉल्यूम नहीं आया। अब इस कैंडल पे हमें वॉल्यूम देखने को मिला और ब्रेकआउट हमें यहाँ पे देखने को मिला। तो अगर हमें एंट्री लेना भी होगा तो हम कहाँ पे लेंगे, वॉल्यूम हमें देखने को मिला है कौन से कैंडल पे है, इस कैंडल पे। हाँ, तो अगर हमें एंट्री लेना भी है तो यहाँ पे हम इस लेवल के आसपास एंट्री लेंगे, जो कि आपका वापस से 34,300 का लेवल बन जाएगा। यहाँ पे हम बाई पोजीशंस इनिशिएट करेंगे। उसके बाद हमारा टारगेट प्राइस क्या होगा, प्रीवियस जो लेवल की अगर हम बात करें तो 34,400 ये मेरा टारगेट प्राइस रहेगा। और प्राइस ऊपर गया 34,400 के लेवल को टच किया, यानी यहाँ से भी हम 100 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से बना सकते हैं, क्योंकि लास्ट टाइम हमने देखा था 34,400 के लेवल को ही टच करके प्राइस नीचे आया था, तो यहीं पे हम प्रॉफिट बुक कर लेंगे। उसके बाद क्या हुआ, तो यहाँ पे अगला ट्रेड हमें कब लेना होगा, अगला ट्रेड है मेरा सिक्स ऑफ जुलाई को ही है। यहाँ पे ब्रेक करके नीचे आया, वॉल्यूम भी ज़्यादा, यहाँ पे फिर से मेरा एसएल हिट होगा क्योंकि उसके बाद प्राइस आपका ऊपर आ गया और इसके एसएल को हिट कर दिया। तो यहाँ पे जो हमें सेल साइड की तरफ एंट्री लेना है वो यहीं पे लेना होगा, लगभग आपका 34,180 के करीब ये मेरा सेल साइड की तरफ होगा, जहाँ पे हम पोजीशंस लेंगे और एसएल हिट होगा लगभग मेरा 34,280 करीब। तो 100 पॉइंट का जो प्रॉफिट मिला था वो 100 पॉइंट यहाँ पे वापस से मुझे नुकसान हो गया है। ओवरऑल आप कैलकुलेट कर सकते हैं ओवरऑल अभी तक हम कितने प्रॉफिट में हैं। उसके बाद प्राइस आपका वापस से फिर से ऊपर गया है और ऊपर साइड की तरफ यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे वॉल्यूम है। यहाँ पे अगर आप चेक करेंगे तो वॉल्यूम आपको एवरेज से ज़्यादा ही मिल रहा है, यानी यहाँ पे हम एंट्री करेंगे और ये आपका क्लोजिंग के समय लगभग यहाँ पे आपका थ्री पी एम के करीब हो गया। तो यहाँ पे आप चाहो तो एंट्री ले सकते हो, एंट्री भी लेगो तो प्रॉफिट ही मिलेगा, नहीं भी लेगो तो कोई बात नहीं, इसको हम कंसिडर नहीं करते, इसको हम छोड़ देते हैं क्योंकि उतना लेट हम यहाँ पे एंट्री नहीं लेंगे इंट्राडे में, क्योंकि यहाँ पे वॉल्यूम कम हो जाता है।
उसके बाद नेक्स्ट डे प्राइस आपका फिर से अपसाइड की तरफ निकला है और वापस से इस दोनों लाइन को टच करते हुए इसके ऊपर निकला है। तो यहाँ पे भी हम क्या करेंगे, यहाँ पे भी हम चाहेंगे तो एंट्री ले सकते हैं बाई साइड की तरफ और एसएल ये जो लोएस्ट पॉइंट है ये हमारा एसएल के रूप में काम करेगा। और यहाँ पे जो हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे लगभग मेरा होगा 34,780 के करीब यहाँ पे हम बाई साइड की तरफ एंट्री लेंगे। और एसएल जो यहाँ पे मेरा होगा वो एसएल हिट नहीं हुआ, आप देख सकते हैं लेवल्स। इसका लोएस्ट पॉइंट जो आपका है वो है आपका 34,620 का और इसका लोएस्ट पॉइंट है 34,630, यानी 10 पॉइंट से यहाँ पे मेरा एसएल बच गया। और उसके बाद प्राइस आपका ऑल द वे ऊपर गया और देख सकते हैं सेम डे ये प्राइस आपका कहाँ तक गया 34,880 और यहाँ पे ऑल द वे आपका प्राइस 35,000 के लेवल के करीब भी गया है सेम डे। तो यहाँ पे हम अल्टीमेट फाइनली इस टारगेट प्राइस के लिए जा सकते थे, या नहीं तो उससे पहले ही अगर हम चाहें तो जैसे यहाँ पे रेड कैंडल का फॉर्मेशन हुआ यहाँ पे भी हम निकल सकते हैं, या फिर अगर आप स्टॉप लॉस ट्रेल करोगे तो इस लेवल के आसपास आपका एग्जिट करना होगा। तो यहाँ पे जो हम एंट्री ले रहे हैं लगभग 34,780 करीब ले रहे हैं, तो यहाँ से भी मुझे 100 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिल जाएगा। जो मुझे लॉस हुआ था वो वापस से लॉस रिकवर हो गया। तो यहाँ पे मैं कैलकुलेट नहीं कर रहा हूँ, आप खुद से कैलकुलेट कर सकते हो ओवरऑल जो ट्रेड लिया उसमें मुझे कितना प्रॉफिट कितना नुकसान हो रहा है। अब यहाँ पे आप लोग सोच रहे होंगे कि आफ्टर मार्केट कैलकुलेट करना आसान है, लेकिन ये जो सिचुएशन है ये आफ्टर मार्केट और ड्यूरिंग द मार्केट दोनों सेम ही रहेगा, ज़्यादा कोई यहाँ पे चेंजेस देखने को नहीं मिलेगा। बस थोड़ा बहुत आप 10-20 पॉइंट ऊपर नीचे एंट्री या फिर एग्जिट ले सकते हैं, वो आप कैलकुलेट कर सकते हैं, यानी जो भी प्रॉफिट आ रहा है उसमें से 30-40 पॉइंट आप एडिशनल और हटा सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लीजिएगा ओवरऑल कितना प्रॉफिट हमें मिलता हुआ दिखा है। उसके बाद एक और ट्रेड आपका जो एग्जीक्यूट होगा इस लेवल के आसपास एग्जीक्यूट होगा और यहाँ पे भी मेरा क्या होगा एसएल यहाँ पे आपका हिट होता हुआ दिखेगा और यहाँ पे भी लगभग हम एंट्री लेंगे 720 के करीब और एसएल हिट होगा लगभग 800 करीब, यानी यहाँ वापस से मेरा 80 पॉइंट का नुकसान हो रहा है। यानी अगर हम लास्ट 3-4 ट्रेडिंग सेशन से देखें तो क्या हो रहा है, मुझे 100 पॉइंट का प्रॉफिट हो रहा है एक ट्रेड में, फिर अगले ट्रेड में मुझे नुकसान होता जा रहा, फिर प्रॉफिट फिर नुकसान। यानी लास्ट 3-4 ट्रेडिंग सेशन से हमें ज़्यादा कोई प्रॉफिट नहीं हो रहा, हमें जो इनिशियल प्रॉफिट मिला था वही कंटिन्यू चल रहा है। अब यहाँ पे वापस से क्या हुआ, एक बार मेरा एसएल हिट किया, फिर प्राइस आपका पॉजिटिव मोमेंटम दिखा, यहाँ पे प्राइस आपका अपसाइड की तरफ निकला और यहाँ पे अगर हम एंट्री करते हैं और वॉल्यूम भी यहाँ पे आपका ज़्यादा ही है, जो आपका व्हाइट लाइन है उससे ज़्यादा वॉल्यूम है, तो यहाँ पे जो हम एंट्री करेंगे लगभग आपका 34,880 करीब एंट्री करेंगे और ऑल द वे हम 35,000 तक के लेवल के लिए जा सकते हैं, यानी यहाँ से वापस से हमें 120 पॉइंट का प्रॉफिट आसानी से मिलता हुआ दिखा, यानी जो भी लॉस हुआ था वो सारा लॉस यहाँ पे रिकवर हो गया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं इसमें वॉल्यूम ज़्यादा है, लेकिन क्या हुआ, प्राइस इन दोनों के बीच में आके क्लोजिंग दिया, इन दोनों के बीच में क्लोजिंग दिया, मतलब यहाँ पे हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना, कोई पोजीशंस नहीं लेना है। उसके बाद हम और आगे वेट करेंगे और देखेंगे कि वॉल्यूम हमें कहीं पे ज़्यादा दिख रहा है या फिर नहीं दिख रहा है। अब देखिए ये कैंडल आपका ब्रेक करके नीचे आया और यहाँ पे वॉल्यूम बहुत कम हमें देखने को मिल रहा है। फिर इस कैंडल पे हमें थोड़ा बहुत वॉल्यूम आता हुआ दिखा है, तो यहाँ पे हम चाहो तो एंट्री ले सकते हैं और यहाँ पे भी आपका एसएल हिट होगा और यहाँ पे भी लगभग 35,080 और 35,180 लगभग 40 पॉइंट का नुकसान यहाँ पे भी हो सकता है अगर हम ट्रेड लेते हैं तो। इसके बाद प्राइस आपका वापस से यहाँ पे अपसाइड की तरफ निकला और यहाँ पे भी हमें वॉल्यूम दिख रहा है, यहाँ पे भी लगभग मुझे वापस से 40 पॉइंट का लॉस होता हुआ दिखा, यानी हमने जो 120 पॉइंट का प्रॉफिट कमाया था वो प्रॉफिट यहाँ पे लॉस में कन्वर्ट हो रहा है, क्योंकि 80 पॉइंट का नुकसान यहाँ पे हो गया। और यहाँ पे वापस से हम सेल साइड की तरफ ट्रेड ले सकते हैं और अगर हम यहाँ पे ट्रेड लेंगे तो प्रीवियस जो लो है ये, इसको यहाँ पे हम टारगेट प्राइस रखेंगे, यानी 35,000 करीब यहाँ पे हम टारगेट प्राइस रखेंगे और यहाँ से भी मुझे लगभग 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ आसानी से दिख जाएगा। तो देख रहे हैं हमें ट्रेड रेगुलर मिल रहा, प्रॉफिट नुकसान हो रहा, वो आप यहाँ पे कैलकुलेट कर लो तो आपको ओवरऑल प्रॉफिट ही मिलता हुआ दिख जाएगा। अगर आप वॉल्यूम को भी यहाँ पे कंसीडर करो तो यहाँ पे एक और मुझे ट्रेड मिलेगा, ये ट्रेड भी मुझे ओवरऑल प्रॉफिट देगा क्योंकि ये ऑल द वे 35,400 करीब गया और यहाँ पे हम 35,300 करीब एंट्री ले रहे हैं, यानी यहाँ से मुझे लगभग 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिख रहा है। तो ऐसे ही यहाँ पे आप सारा कुछ कैलकुलेशंस कर सकते हो, आगे देख सकते हो। आपको इसमें जो लॉस होगा वो छोटा-छोटा लॉस होगा, ज़्यादा लॉस नहीं होगा, लेकिन जो प्रॉफिट होता है वो लंबा प्रॉफिट होता है। देख सकते हैं यहाँ पे आपको थोड़ा बहुत नुकसान उठाना पड़ सकता है। फिर यहाँ पे आप एंट्री लेंगे, लगभग आपका कितना होगा 35,360 करीब, और यहाँ से प्राइस आपका ऑल द वे intraday में कहाँ तक गया है, लगभग आपका 35,560 करीब गया, यानी 200 पॉइंट का प्रॉफिट यहाँ पे आसानी से मिला। यानी पिछला जितना भी लॉस था सारा रिकवर करते हुए यहाँ पे आप वापस से प्रॉफिट में आ जाएंगे। और उसके बाद इसको ब्रेक करके नीचे आया, लेकिन रेड कैंडल नहीं है, ग्रीन कैंडल, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ नहीं जाएंगे, वापस से बाई साइड की तरफ जाएंगे। और intraday में अगर हम यहाँ पे एंट्री भी लेते हैं तो आपको ऑल द वे यहाँ पे भी 100 पॉइंट का प्रॉफिट मिलता हुआ दिखेगा। फिर यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ प्रॉफिट मिल जाएगा, फिर यहाँ पे आपको छोटा मोटा नुकसान होगा, वो सारा नुकसान आपको यहाँ पे रिकवर होकर अच्छा खासा प्रॉफिट मिल जाएगा। ऐसे ही आप डेली इस लेवल के बेसिस पे ट्रेड इनिशिएट कर सकते हैं। आज यानी थर्टीन्थ जुलाई की अगर हम बात कर लें तो यहाँ पे भी देख सकते हैं आज इस लेवल को ब्रेक करके नीचे आया और यहाँ पे अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम भी यहाँ पे हमें जो एवरेज वॉल्यूम है उससे कम देखने को मिल रहा था और उसके नेक्स्ट कैंडल पे हमें वॉल्यूम आया, तो यानी यहाँ पे हम चाहे तो सेल साइड की तरफ एंट्री ले सकते थे, जो कि था आपका 35,180 के करीब। और यहाँ से प्राइस ऑल द वे आपका इस लोएस्ट पॉइंट को हम एज ए टारगेट रख सकते थे, जो कि आपका था 35,080, यानी यहाँ से भी मुझे 100 पॉइंट का प्रॉफिट आज के डेट में भी मिलता हुआ दिख गया। तो ओवरऑल हम यहाँ पे अच्छे खासे प्रॉफिट में रहेंगे, यानी प्रीवियस 13 ट्रेडिंग सेशंस की बात कर लें तो सारा कुछ ऐड करने के बाद भी आप यहाँ पे 500 टू 400 पॉइंट का प्रॉफिट आप आसानी से कमा सकते हैं। इसके बेसिस पे यहाँ पे आपको नुकसान भी होगा। मैंने बताया था ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल होगा आपका 60% टू 70% होगा, यानी 10 ट्रेड अगर आप लोगे तो उसमें से हो सकता है आप में 6 में प्रॉफिट हो और 4 में नुकसान भी होगा, लेकिन नुकसान छोटा होगा, प्रॉफिट जो होगा वो लंबा लंबा प्रॉफिट आपको यहाँ पे मिल सकता है। ओवरऑल आप यहाँ पे मंथली बेसिस पे बात करें तो 10% का रिटर्न ऑन योर कैपिटल वो आसानी से यहाँ पे आप निकाल सकते हैं ये ट्रेडिंग स्ट्रेटजी यूज करके। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा और ये कॉन्सेप्ट आप चाहो तो यहाँ पे निफ्टी में भी इस्तेमाल कर सकते हो, यहाँ पे भी कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे भी सारा कुछ आप अप्लाई करते हुए ये स्ट्रेटजी यहाँ पे भी इस्तेमाल करके इसमें भी ट्रेडिंग कर सकते हो। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इनकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए और बेल आइकन दबाना ना भूलें। दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।